भारत आने वाले, है ना, भारत आने वाले यूरोपियन कौन थे? प्रथम यूरोपियन कौन थे? ठीक है ना, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए पुर्तगाली। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे कि भारत में आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा option C Vasco da Gama. चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि किस रिपोर्ट का संबंध, है ना, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के क्रियाकलापों से है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, पांचवी रिपोर्ट। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं कि किस युद्ध में विजय के पश्चात ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल, बिहार एवं उड़ीसा की दीवान, दीवानी अधिकार प्राप्त किए, कर लिए, ठीक है ना। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, है ना, बक्सर। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि भारत में अस्थायी रूप से 10 वर्षीय जनगणना का आरंभ अठारह सौ इक्यासी में किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी रिपन। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है, है ना। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है कि किस सरकारी रिपोर्ट से, है ना, भारतीय कृषि जनजाति की स्थिति का पता चलता है, ठीक है ना। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी उक्त सभी। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है, है ना, कि भारत में अंग्रेजों द्वारा उपनिवेश की स्थापना का मुख्य उद्देश्य था। ऑप्शन आपके सामने है, है ना, यहाँ पे चार चीज़ें लिखी हुई है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना। कहने का अर्थ है कि एक और तीन सही है, ठीक है ना, एक और तीन क्या है, सही है, बाकी ये और ये क्या है, गलत है, ठीक है। चलिए इस अनुसार से आपका आंसर बनने वाला है सी, एक और तीन क्या है, सही है। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि अंग्रेज सरकार की व्यापार नीति ने भारतीय अर्थव्यवस्था को किस प्रकार बर्बाद किया। चलिए तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, ऑप्शन सी। यानी कहने का अर्थ है कि दो और चार, है ना, ये क्या है, सही है, और ये और ये एक और तीन गलत है। इस अनुसार से आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई, ठीक है ना। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए सोलह सौ ईस्वी में। चलिए अगला प्रश्न है कि किसको बंगाल और बिहार के अस्थायी बंदोबस्त शुरू करने का श्रेय दिया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, लॉर्ड कॉर्नवालिस। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि फ्रांसीसी, है ना, बुकानन कौन था? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, है ना, सर्वेक्षक। चलिए अगला प्रश्न है कि रैयतवाड़ी बंदोबस्त के जनक थे, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, मुनरो एवं रीड। चलिए अब अगला प्रश्न है कि रैयतवाड़ी व्यवस्था में भूमि का, है ना, स्वामी कौन होता था? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, किसान। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि कौन सा जोड़ा सही सुमे सही सुमेलित है, ठीक है ना, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, उक्त में सभी, ठीक है। अस्थायी बंदोबस्त, है ना, ये हो गया आपका मलाह महालवाड़ी बंदोबस्त, ये हो गया रैयतवाड़ी, ठीक है। तो इस अनुसार से आपका सभी सुमेलित क्या है, सही है, तो आपका आंसर होगा डी, उपयुक्त में सभी। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, मलाहवाड़ी व्यवस्था किसके द्वारा लागू की गई, ठीक है। चलिए तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन, है ना, सी, ठीक है ना, यानी कि लॉर्ड बेंटिंक। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि दमीन ई कोह क्या था, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, भूभाग। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे कि दक्कन दंगा आयोग कब गठित हुआ, ठीक है, तो देखिए ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, 1875। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि अस्थायी बंदोबस्त संबंधित था, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, कर्णवालिस से। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है ना, ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत की दीवानी किसने प्रदान की? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, शाह आलम द्वितीय। अगला प्रश्न आपके सामने है कि फ्रांसीसी बुकानन के विवरणों से किस जनजाति के बारे में पता चलता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, संथाल। अगला प्रश्न आपके सामने है कि फ्रांसीसी, है ना, फ्रांसिस बुकानन के विवरण की तुलना इतिहास के किस स्कूल से की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, एनाल्स। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके सामने है कि महालवाड़ी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, मार्टिन वर्ड। अगला प्रश्न आपके सामने है कि संथाल विद्रोह का नेता था, ऑप्शन आपके सामने है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, सिद्धू कान्हू। चलिए अब आपके सामने अगला प्रश्न है कि कर्णवालिस कोड बना, है ना, कब बना? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, है ना, सत्रह सौ तिरानवे में। अगला प्रश्न है कि संताल संथाल विद्रोह कब हुआ, ठीक है ना, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, 1855 में। चलिए अब आपके सामने अगला प्रश्न है। चलिए अगला प्रश्न कहता है कि उल गुलान विद्रोह का नेता कौन था? ठीक है ना, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, है ना, बिरसा मुंडा। अगला प्रश्न है अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, बंगाल। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है, ठीक है, देखिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा जोड़ा सही है? ठीक है, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, है ना, यानी कि सभी सही है, ठीक है ना, ये सभी जो है सो एक दूसरे से सही मिलान है, ठीक है ना, तो इस अनुसार से आपका आंसर होगा डी, सभी, ठीक है। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि भारत में पहली बार डाक टिकट किस गवर्नर जनरल ने जारी किया? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, डलहौजी ने। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि रैयत, है ना, वाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ लागू की गई? चलिए तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, मद्रास। अगला प्रश्न आपके सामने है कि संताल संथाल विद्रोह, ठीक है ना, संथाल विद्रोह कब आरंभ हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, 1855। अगला प्रश्न आपके सामने है कि संताल, है ना, संथाल विद्रोह का नेता कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, सिधो। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि सिद्धू कान्हू ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, संथाल विद्रोह। अब आइए अगले प्रश्नों पे चलते हैं कि कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? ठीक है ना, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, है ना, 1773 ईस्वी में। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि डलहौजी ने विधवा विवाह को, है ना, कब मान्यता दी? ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा 1855, यानी ऑप्शन डी। चलिए।
तो प्यारे बच्चों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट कर बताएं और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। तो चलिए हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।